हेलो दोस्तों, मैं हूं रजत, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का इस न्यू वीडियो में। दोस्तों आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं सीरियल Ghum hai kisikey pyaar main के आने वाले एपिसोड की पूरी डिटेल अपडेट के बारे में कि आखिरकार क्या महासंग्राम होने वाला है तब जब विराट और सम्राट आमने सामने होंगे एक साल बाद, और यहाँ पर ऐसी कौन सी शर्तें हैं जो कि सम्राट विराट के आगे रखने वाला है एंड क्या कुछ महासंग्राम हमें यहाँ पर देखने को मिलेगा। तो वीडियो होने वाला काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग, तो इसे लास्ट तक जरूर देखिएगा। एंड अब तक आपने अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजिए, क्योंकि आपके फेवरेट टीवी सीरियल से जुड़ी अपडेट लगातार मैं आपको यहाँ पर पहुँचाता रहता हूँ। तो दोस्तों अगर आप मेरे साथ लगातार जुड़े हुए हैं तो लगभग आपको आने वाले एपिसोड की स्टोरी पता होगी कि क्या है, लेकिन आइए फिर से जानते हैं एक बार अगर आप नहीं जानते तो। तो दोस्तों बता दूं कि आने वाले एपिसोड में फाइनली पहले तो विराट और सई जो है एक दूसरे को समझाने की कोशिश करेंगे, और यहाँ पर विराट जो है ये सवाल खड़ा कर देगा कि आखिरकार सिर्फ वो मेरे भाई जैसा दिखता ही है या फिर मेरा भाई है भी। और ऐसे में सई की प्रॉब्लम्स काफ़ी बढ़ने वाली है यहाँ पर, क्योंकि सई को तो पता है और लगभग उसको तो कंफर्म हो चुका है कि जिससे मैं मिली हूँ महाराष्ट्र से ही है, नाम भी सैम है उनका जो कि सम्राट से मिलता है, और वो सम्राट दादा ही हैं। और साथ ही दोस्तों मैंने आपको जैसा कि पहले ही बताया था और वही आपको देखने को मिल रहा है सीरियल में भी कि ऑर्फनेज में जो है एक बर्थडे सेलिब्रेशन है विराट नाम के छोटे बच्चे का। एंड यहाँ पर सम्राट जो है बड़ी ही अच्छी तरीके से धूमधाम से उसका और सभी बच्चों का जो बर्थडे है वो बना रहा है वहाँ पर। और यहाँ पर चीफ गेस्ट के रोल में सई जो है वो काफ़ी सारे गिफ्ट्स लेकर पहुँचने वाली है। अब कहानी में बड़ा ट्विस्ट तो यहीं से ही आने वाला है, क्योंकि सई जब उससे बताएगी, जैसा कि आने वाला एपिसोड का कुछ हिस्सा आपको देखने को मिला होगा अब तक, जहां पर सई कहती है कि मैं कुछ गिफ्ट्स लेकर आई हूं, अब मेरे साथ कुछ लोग और है। और सबसे पहले वहां पर अंदर आने वाले हैं मोहित और सनी। जैसे में दोस्तों सनी और मोहित को देखने के बाद सम्राट ऐसा रिएक्ट करने वाला है जैसे कि वो उन्हें कभी देखा ही नहीं है और वो जा, जा, उन्हें जानता ही नहीं है। और इसमें साफ इनकार कर देगा कि मैं इन दोनों को नहीं जानता। और यहाँ पर सई सवाल करेगी कि आप वाकई में आप इन्हें नहीं पहचानते, और आपको पता है कि यहाँ पर विराट आने वाला है, और विराट भी उससे कहेगा कि क्या मुझे भी नहीं पहचानते। और यहाँ पर सम्राट जो है पूरी तरह हिल जाएगा जब वो उन तीनों को साथ में देखेगा। लेकिन यहाँ पर सम्राट का सवाल ये नहीं है कि वो आखिरकार वहाँ पर पहुंचे कैसे और उन्हें पता कैसे चला कि वो ऑर्फनेज में ही रहता है। तो यहाँ पर उसका पहला सवाल इसके अलावा क्या हो सकता है? जी हाँ दोस्तों, उसका पहला सवाल यहाँ पर यह होगा कि आखिरकार तुम कौन हो। वो सई से पूछेगा कि इनका तो पता नहीं, लेकिन तुम कौन हो मुझे सच सच बताना। और ऐसे में सई उसे बताने वाली है मैं और कोई नहीं बल्कि विराट सर की पत्नी हूँ, उनकी वाइफ हूँ। और ऐसे में यहाँ पर सम्राट के पैरों तले जमीन खिसक जाएगी, क्योंकि उससे बिल्कुल नहीं पता कि उसका भाई जो है, जो कि पत्रलेखा को पसंद करता था, वह उससे छोड़कर सई से शादी कर चुका है। यानी कि विराट का बहुत दूर ज-, सम्राट का बहुत दूर जाना बिल्कुल हो गया बेकार यहाँ पर। और ऐसे में दोस्तों यहाँ पर फाइनली मोहित और सनी जो है अपने आप को रोक नहीं पाएंगे और सम्राट को आकर गले लगा लेंगे और विराट भी यहाँ पर रुकेगा नहीं, लेकिन विराट भी काफ़ी कुछ अपना शक दूर करना चाहता है, क्योंकि सम्राट पहले ही मोहित और सनी को देखकर मना कर चुका है कि मैं इनको नहीं जानता। तो सम्राट से वो पूछने वाला है कि दादा आप यहाँ पर कैसे पहुंचे, मैं जानना चाहता हूँ। और यहाँ पर विराट काफ़ी सारे सवाल खड़ा करेगा एंड काफ़ी सारी बातें आपको यहाँ पर देखने को मिलेगी एंड काफ़ी कुछ इमोशनल यहाँ पर सम्राट भी आपको नजर आएगा, क्योंकि इतने दिनों बाद उसका शिवा और जीवा की जोड़ी है वो मिल गई है और बहुत दिनों बाद उसने देखा है तो वो हैरान है लेकिन एकदम शांत है। यहाँ पर विराट काफ़ी सारे सवाल खड़े करने वाला है एंड फाइनली इन्हें पता चल जाएगा यहाँ पर कि जो मैं हमारे सामने खड़े हैं वो और कोई नहीं बल्कि सम्राट ही हैं। अब दोस्तों यहाँ पर सम्राट जो है वो भी एक्सेप्ट कर लेगा, क्योंकि आपको ही पता है कि सम्राट एक आर्मी ऑफिसर है एंड वो छुप कर रह रहा है लेकिन अपने अतीत को अभी भी याद करता है। ऐसे में सम्राट को भी ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा एक्सेप्ट करने में कि वो सैम नहीं बल्कि सम्राट है और उसका पूरा नाम सम्राट चौहान है और वो नागपुर महाराष्ट्र में ही रहता है। और ऐसे में दोस्तों यहाँ पर सारा सच खुलकर सामने आने वाला है, लेकिन यहाँ पर वापस लौटने की बात पर सम्राट का सीधा एक ही जवाब होगा नहीं, कि वो वापस नहीं जाना चाहता है सई के साथ, विराट के साथ, सनी के साथ, मोहित के साथ नागपुर वो वापस नहीं जाना चाहता है। तो ऐसे में दोस्तों यहाँ पर काफ़ी मिन्नतें करनी पड़ेगी सई को भी, विराट को भी और मोहित और सनी को भी। यहाँ पर मोहित काफ़ी ज़्यादा इमोशनल आपको देखने को मिल सकता है दोस्तों, और वो स-, उस सम्राट से कहेगा कि दादा अब मैं आपको अपनी नज़रों से भी दूर नहीं करूंगा और आपको मेरे साथ फिर से लौट कर चलना होगा। आपको पता नहीं है कि घर में कैसी हालत है मानसी ताई की, और सभी घर के काकू, अश्विनी काकू, सब लोग कितने ज़्यादा दुखी हैं, कब से आपका इंतज़ार हो रहा है। और ऐसे में दोस्तों यहाँ पर सम्राट के मन में ये तो सवाल है ही है कि सब मेरा इंतज़ार कर रहे हैं, लेकिन क्या पाखी इंतज़ार कर रही है? एंड ऐसे सारे काफ़ी सवाल यहाँ पर खड़े होने वाले हैं। फाइनली विराट और सब लोग मिलकर काफ़ी मिन्नतों के बाद सम्राट को मना लेने वाले हैं साथ में चलने के लिए। लेकिन यहाँ पर सम्राट को मनाना इतना आसान नहीं है, क्योंकि सम्राट यहाँ पर जैसा कि प्रोमो में कहते हुए नजर आता है कि तुम्हें अपना फर्ज निभाना होगा, और यहाँ पर भी सम्राट ऐसा ही कुछ करने वाला और वह कहेगा कि मेरी एक शर्त है चलने के लिए कि मैं जाऊंगा लेकिन पत्रलेखा को इस रिश्ते से आज़ाद करूंगा, मैं पत्रलेखा से कोई रिलेशन मेंटेन करके नहीं रखने वाला हूं। ऐसे में दोस्तों पत्रलेखा को अलग करने की बात कहेगा एंड यहाँ पर सब कुछ काफ़ी ज़्यादा फटाफट होगा एंड आपके लिए फटाफट नहीं होगा, विराट के लिए बहुत फटाफट है कि एक साल बाद उसका भाई सामने आ गया, आपके लिए तो दो से तीन एपिसोड खाएंगे ये लोग। तो ऐसे में दोस्तों यहाँ पर विराट भी कह देगा कि ठीक है तुम्हारी जो भी शर्त है हम मानते हैं, लेकिन तुम हमारे साथ चल रहे हो, मानसी ताई तुम्हारा इंतजार कर रही है, तुम्हें चौहान निवास चलना ही होगा दादा। और यहाँ पर सम्राट मान जाने वाला है, लेकिन इसके बाद वो उसे वापस ले जाने की बात करेंगे। लेकिन अगले दिन आपको पता है कि सई और विराट की जो टिकट्स है वो अगले दिन की है, तो विराट और सई वापस से होटल में आने वाले हैं। और यहाँ पर विराट और सई के बीच में बहुत सारी डिस्कशन होने वाली है, जहाँ पर विराट तो नाराज है सई से अभी भी, जबकि उसने उसके जीवा से उसे मिला दिया है। यहाँ पर विराट की नाराज़गी ये है कि सई एनिवर्सरी सेलिब्रेट नहीं कर पाई और विराट को काफ़ी कुछ उसने सुना दिया था, तो ये नाराज़गी थोड़ी देर के लिए तो परे रहेगी। लेकिन यहाँ पर विराट और सई के बीच में एक और आर्ग्यूमेंट छिड़ जाएगा पत्रलेखा को लेकर, क्योंकि सही कहेगी कि बिल्कुल ठीक नहीं है विराट सम्राट दादा ने जो शर्त रखी है कि वो पत्रलेखा को आज़ाद कर देंगे, वो ऐसा नहीं कर सकते। पाखी दीदी कितने दिनों से उनका इंतजार कर रही है। एंड यहाँ पर काफ़ी सारे डिस्कशन होंगे एंड उसके बाद फाइनली जाकर सम्राट जाने वाला है चौहान निवास में और वहां पर उसकी एंट्री होने वाली है। खैर दोस्तों, मुझे लगता है कि वीक के एंड वाले एपिसोड में यानी सैटरडे एपिसोड में या फिर मंडे एपिसोड में ही सम्राट चौहान निवास पहुंचेगा। उससे पहले तो आपको महाबलेश्वर वाला सीन एंड ये बर्थडे सेलिब्रेशन, सम्राट और विराट के आमना सामना, ये सब कुछ देखने को मिलने वाला है। I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा और इन्फॉर्मेशन मिल गई होगी कि आने वाले एपिसोड में क्या कुछ खास आपके लिए है और आने वाली स्टोरी लाइन क्या होने वाली है, बड़ा ट्विस्ट क्या होने वाला है, सम्राट पहुंचते ही पत्रलेखा को किस तरीके से रिश्तों से आज़ाद करने वाला है, कैसे पत्रलेखा का सच खुलने वाला है। पिछले कई दो से तीन वीडियो में हम इन चीज़ों के बारे में बात कर चुके हैं, वो नहीं देखें तो आप देख लीजिएगा, उन्हें चैनल पर आपको टॉप पर मिल जाएंगे। और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर, जरूर दबाइएगा दोस्तों, क्योंकि आपके फेवरेट टीवी सीरियल से जुड़ी अपडेट लगातार मैं आपको यहाँ पर पहुंचाता रहता हूँ। कोई भी सवाल आपका तो मेरे साथ सीधे instagram पर शेयर कर सकते हैं आप, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। मैं अगले वीडियो के साथ फिर से लौटूंगा, जब तक के लिए thank you दोस्तों।